गाइस, मैं AWS का free tier account use करके लूट चुका हूं और अगर आप भी अमेजन का free tier account use करते हो तो सावधान हो जाओ, वरना आप भी किसी भी टाइम लूट सकते हो और आपके साथ भी वही होगा जो मेरे साथ हुआ है। जी हाँ गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रूफ दिखाने वाला हूं कि आखिर मेरे साथ हुआ क्या है और इन सबसे आप कैसे बच सकते हो। तो चलिए फटाफट से आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दिखाना चाहता हूं कि जो मैं बोलने जा रहा हूं, जो मैं बताने जा रहा हूं, उसमें कितनी सच्चाई है। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूं अपने जीमेल अकाउंट पे और मैं यहां से देखिए सर्च करता हूं AWS bill. मैंने AWS का बिल जो है वो सर्च किया तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो यहाँ पे आ, मेरे पास जो है आया हुआ है 2 दिसंबर 2023 का ये लास्ट हमारे पास मेल है जो आया था और इसमें लिखा हुआ है अमेजन वेब सर्विस सर्विसेज की तरफ से जो एक स्टेटमेंट आया है, आप देख सकते हो कि इंडियन रुपीज में यहाँ पे twenty two point five zero यानी कि साढ़े बाईस रुपए का बिल इन्होंने भेजा है और इसमें सारा डिटेल दिया हुआ है। उसके बाद फिर आगे मैं दिखाता हूं आपको। देखिए अमेजन वेब सर्विसेज की तरफ से एक और यहाँ पे मैसेज आया है, इसमें भी कुछ डिटेल्स दिया हुआ है, ये जीएसटी से रिलेटेड कुछ चीजें हैं। फिर उसके आगे मैं आपको दिखाता हूँ। गाइज आज की इस वीडियो को आप कंप्लीट वॉच करना, क्योंकि जो चीज मैं दिखाने वाला हूँ ये विद प्रूफ है और अगर आप ऐसा नहीं करते हो, आप अगर आज नहीं देखते हो इस वीडियो को और आप अगर ध्यान नहीं देते हो तो आपके साथ भी वही होगा जो मेरे साथ फाइनली हो चुका है। मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। सिर्फ ये बिल ही नहीं आया है, बिल के साथ और भी मेरे साथ बहुत कुछ हुआ है जो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाला हूं, जो मैं आप रिवील करने वाला हूं। गाइज यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे देखिए फिर से फोर्टी रुपीज यानी forty point seven nine rupees का फिर से बिल आया है, ये आप देख सकते हो। ये हमारा कब आया है, तो यहाँ हमारा तीन नवंबर का आया है। फिर उसके बाद हम यहाँ से आते हैं, जो जितना भी हमारा बिलिंग सर्विस है, देखो यहाँ पे देखो ट्वेंटी एट रुपीज आया, ट्वेंटी एट पॉइंट टू एट। फिर उसके बाद आगे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे जीएसटी का दिया हुआ है। फिर यहाँ से बिलिंग दिखाता हूँ तो ये देखिए twenty seven point nine seven rupees. यहाँ से फिर दिखाता हूँ, ये हमारा आया forty two point six four rupees. तो गाइज ये देखिए, ये जितने भी बिल्स आए हैं ना, ये अमेजन का free tier accounts use करने से आया है। लोग कहते हैं कि अमेजन का free tier account use करो और वहां पे आपको कोई भी बिल पे नहीं करना होगा। मेरे पास लगभग ये फाइव थाउजेंड के अराउंड ये बिल हो चुका है और फाइनली मेरे साथ जो हुआ है अब मैं आपको दिखाता हूं कि ये बिल होने के बाद, बार बार बिल आने के बाद ये मेरे साथ क्या हुआ है। देखिए AWS मैंने सर्च किया और आपको दिखाता हूँ। ये देखो no reply at the rate Amazon dot com की तरफ से आया है और फाइनली यहाँ पे देखो लिखा हुआ है to whom it may concern, this email confirms that the Amazon Web Services account associated with account ID is permanently closed and cannot be Reopened, any content remaining in this account is inaccessible and will be erased. जी हाँ गाइस, फाइनली इतने सारे बिल्स आने के बाद मेरा जो अकाउंट है वो परमानेंटली क्लोज कर दिया गया है, उसी का कंफर्मेशन मेल आया है। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि आखिर मेरे अकाउंट को परमानेंटली क्लोज क्यों किया गया और फ्री टियर यूज करने के बाद भी मेरे अकाउंट में जो बिल्स है ये क्यों जनरेट हुआ, मेरे पास बिल्स यहाँ पे जनरेट होने का आखिर कारण क्या था। गाइज एक स्टूडेंट के तौर पे मुझे नहीं पता था। जब मैंने AWS account create किया तो लोगों ने मुझे नहीं बताया कि आखिर क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो इसी चक्कर में मेरे से भी वो गलती हुई है जो गलती आपको नहीं करना है, नहीं तो आपके भी चार्जेस आ सकते हैं, आपको भी बिल पे करना पड़ सकता है। और बिकॉज आपका जो डेबिट कार्ड है वो क्रेडिट कार्ड है उसमें आपने अटैच कर रखा है, अगर आप बिल नहीं पे करोगे तो ऑटोमेटिक वो डिटेक्ट हो सकता है। 100% मैं नहीं कह सकता कि वो डिटेक्ट होगा, लेकिन हो सकता है कि वहां से डिटेक्ट हो सकता है और आपका भी अकाउंट मेरी तरह परमानेंटली डिसेबल कर दिया जा सकता है, परमानेंटली क्लोज कर दिया जा सकता है। AWS free tier के बारे में एक डिटेल वीडियो मैं लेकर के आ रहा हूं जो बहुत जल्द आप लोगों को डिटेल में मिल जाएगा, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं ब्रीफ में बताने वाला हूं, इसलिए थोड़ा सा शॉर्ट में समझिए। AWS free tier account, guys AWS free tier account में आपको तीन चीजें दी जाती है। एक तो दिया जाता है फ्री ट्रायल्स के लिए, एक दिया जाता है 12 मंथ्स फ्री के लिए और एक दिया जाता है ऑलवेज फ्री के लिए। फ्री ट्रायल्स का मतलब होता है कि कुछ सर्विसेज है जो आपको कुछ दिनों के लिए, जैसे कि 14 डेज के लिए, 30 डेज के लिए, 3 मंथ्स के लिए, 6 मंथ्स के लिए, वो आपको डिपेंड करता है सर्विस पे, वो आपको फ्री ट्रायल के लिए दिया जाता है। अगर आपको अच्छा लगता है वो सर्विस तो आपको बाद में पेमेंट करना पड़ता है। 12 मंथ्स का मतलब होता है कि मैक्सिमम आपको 12 मंथ्स फ्री दिया जाएगा, उससे ज्यादा एक दिन भी आपको नहीं दिया जाएगा। ऑलवेज फ्री का मतलब है कि आपको कुछ जो सर्विसेज है वो आपको ऑलवेज फ्री दिया जाएगा, लेकिन एक लिमिट में दिया जाएगा, उस पर कि मेंशन रहेगा कि कितना आपको वहां पे वो सर्विस फ्री दिया जा रहा है, कितने घंटे आपको पर मंथ फ्री दिया जा रहा है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, EC2 की बात करें तो वहां पे 750 घंटे यानी कि 750 आवर्स आपको एक महीने में आपको फ्री देता है, जबकि Amazon S3 यानी सिंपल स्टोरेज सर्विसेज जो है स्टोरेज के लिए वो फाइव जीबी देता है, जबकि Amazon RDS के लिए 750 आवर्स देता है। अब आप लोग क्या सोचते हो कि अगर 1 ईयर के लिए लिया गया है तो आप कितना भी जो सर्विसेज है उसको बना करके कुछ भी सर्विसेज यूज कर लेते हो और आप उसको रनिंग स्टेज में छोड़ देते हो और उसका स्टेटस हमेशा रनिंग रहता है। तो अगर आप लोग वहां पे रनिंग स्टेटस में छोड़ते हो तो वो आवर्स वहां पे काउंट हो रहा होता है। एक्चुअल में आपको EC2 का अगर कोई भी सर्विस आप इंस्टेंस बनाते हो तो मैक्सिमम 1 मंथ में आपको 750 आवर्स ही आपको उसको रनिंग रखना पड़ेगा। अगर 750 आवर्स से ज्यादा आप रखते हो तो वही रीजन हो सकता है वहां पे बिल जनरेट होने का। तो ये सब चीज लोग देखते नहीं है, बस फटाफट से गए और अमेज़न पे फ्री टियर अकाउंट बनाया और कुछ भी सर्विस यूज करना शुरू कर दिया और सर्विस यूज करने के बाद उसे रनिंग स्टेज में छोड़ देते हैं, जिस कारण से बिल जनरेट हो जाता है। तो गाइज अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप भी AWS का फ्री टियर अकाउंट यूज करते हो और फिर आपका भी बिल आ गया है तो अब आपको क्या करना होगा, कैसे इससे छुटकारा मिलेगा। अब बहुत सारे लोगों का सवाल ये आता है कि सर मुझे ये नहीं पता कि हमने इंस्टेंस बना दिया, उसे टर्मिनेट कैसे करते हैं, उसे स्टॉप कैसे करते हैं, वो रनिंग स्टेज में है कि नहीं, उसे हम चेक कैसे करते हैं। तो गाइज इसके लिए कुछ भी नहीं करना, सिंपली आपको अपना अकाउंट लॉगिन करना होगा। चलिए मैं लॉगिन करके बता देता हूं और आपको चेक करना होगा, हमेशा बल्कि चेक करते रहना होगा कि कहाँ पे आपका वो रनिंग स्टेज में शो हो रहा है। तो सबसे पहले आपको जाना है, साइन इन करना है। साइन इन करने के बाद आपको अपने डैशबोर्ड पे आना है। डैशबोर्ड पे आने के बाद जो भी रिसेंटली आपने जो भी सर्विसेज यूज किया है, सपोज करो कि आपने EC2 use किया है तो EC2 यहाँ पे आपने सर्च कर लिया। EC2 सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपने यहाँ देखो डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो गया। डैशबोर्ड ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको शो हो जाएगा इंस्टेंस रनिंग। अगर यहाँ पे रनिंग रहेगा तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा कितने इंस्टेंस ऑलरेडी रनिंग है। उसके बाद ये सिक्योरिटी ग्रुप्स ऑलरेडी एक तो बाय डिफॉल्ट रहता ही रहता है, ये सारा चीज यहाँ पे नंबर शो हो जाएंगे। तो ये सारा आपको वहां पे जाकर के टर्मिनेट करना होगा, डिसेबल करना होगा, डिलीट करना होगा। अब बहुत सारे लोगों का सवाल ये होता है कि सर मुझे इंस्टेंस टर्मिनेट करने नहीं आता, उसे कैसे टर्मिनेट करते हैं, कैसे डिलीट करते हैं, प्लीज मुझे बता दो। तो गाइज इसके लिए ढेर सारे वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब पे मौजूद है। पॉइंट नंबर दो है कि अगर आपका बिल बन गया है या बिल बना है या नहीं, आपको कैसे पता चलेगा? अगर मेल आपके पास नहीं आया है तो कैसे आपको चेक करना होगा कि आपके पास बिल आया है या नहीं। तो गाइज मैं आपको दिखाता हूं कि बिल यहाँ पे आपके पास आया है या नहीं। सिंपली आपको अपने अकाउंट में जाना है और यहाँ से आपको बिलिंग एंड कॉस्ट मैनेजमेंट पे आना है। बिलिंग एंड कॉस्ट मैनेजमेंट पे जब आप आते हो तो ये एक डैशबोर्ड ओपन होकर के आ जाता है। उसके बाद यहाँ से व्यू बिल कर सकते हो और व्यू बिल करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा जो डिटेल्स है वो शो हो जाएगा कि आपका कितना बिल बना है। जैसे कि देखो जो वो मेरा अकाउंट था वो ऑलरेडी टर्मिनेट हो चुका है, परमानेंटली क्लोज हो चुका है। मैंने दूसरा अपने फ्रेंड्स का एक अकाउंट लिया है, उसको लॉगिन करके आप लोगों को मैं समझा रहा हूँ। तो देखिए इसमें मैंने पूरा ध्यान रखा है, इसलिए एक भी डॉलर यहाँ पे नहीं बना है, 0.1 डॉलर भी यहाँ पे बिल जनरेट नहीं हुआ है, क्योंकि जो गलती पहले मैं कर चुका हूं वो गलती मैं बार-बार नहीं दोहरा सकता। गाइज अब सवाल ये उठता है कि अगर आपके पास बिल आ गया है, बिल जनरेट हो गया है, तब आपको क्या करना चाहिए, उसे आप कैसे वेव अप करा सकते हो। तो गाइज इसके लिए एक लॉन्ग वीडियो मैं बनाऊंगा, एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आज की ये वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। फ्रेंड्स अगर आज की ये वीडियो पसंद आई, अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक करने के साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर से दबा लेना, क्योंकि आप लोगों के लिए इसी टाइप के इंफॉर्मेशनल और यूजफुल कंटेंट मैं अपने इस चैनल पे लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का बहुत बहुत ख्याल रखना। धन्यवाद। जय हिंद।